अपनार शुन्चेन Community Radio JU 90.8 MHz जादुपूर विश्यपिद्दालायर एई बेतार सम्प्रचार विश्यपिद्दालायर टेक्निकल एडिकेशन कॉलिटी इंप्रूब्मेंट प्रोग्रामे रॉंग्षो सब्रकम मनुष्यपिद्दालायर टेक्निकल एडिकेशन कॉलिटी इंप्रूब्मेंट प्रोग्रामे रॉंग्षो सब्रकम होरङशन कॉलिटी इंप्रूब्मेंट प्रोग्रामे रॉंग्रेंट प्रोग्रामे प्रोग्रामे रॉंग्रामे. अजिंपविद्दोह सम्ब्मेंटिको सब्सकेशन कॉलिटू. से शहर में सा तुम्हें एक कहानी बताऊंगे कहानी अपने पाठ पुस्तक मेरी पुस्तक दितिय श्रीनी के टितिय भाग से पेज नमबर 204 को हम लोग खोलेंगे और यहीं देखेंगे एक है बादलों की देश बादलों की देश यानि जहां इस देश में बादल रहते हैं य और हमाले के तराई में बहुत सारे जगों पे घुमने जाते हैं वही सब जगों पे बादल रहते हैं इसके लेकर कौन है वो पंद्र किशोर राय चौधरी थामतल की में आया हूं बादलों के देश दारजलिंग में कोलकाता से साड़े साथ हजार फूट के उचाई पर ठी कितना उचा है इसका सटिक अनुमाल लगाना बहुत कतिन है दारजलिंग के रास्ते बनो की सोभा बड़ी निराली है अकेले जंगल में जाने पर जान को हथेलियों पर लेकर जाना परता है किन्तु ट्रेन से जाने पर कोई खत्रा नहीं है एक बार लेकिन ट्रेन के सामने एक विशाल जनली हाथी आ गया था यह जो दारजलिंग है यह कोलकाता से कितनी दूर है सारे साथ हजार फूट की उचाई पर है और ठीक कितनी उचाई है इसका सतिक अंदाज भी नहीं लगाया जा सकता है ठीक है बच्चों सुन रहे हो ना हम लोग किस जगा की बात कर रह है हां बहुत ही फेमस जगह है दारजलिंग दारजलिंग के रास्ते में बहुत सारे जंगल है अकेले में जंगल में कहीं जाया सकता है नहीं वहां भी नहीं जा जा सकता है वहां भी जाना खत्रा है मगर ट्रेल से तो जा सकते हैं ना ट्रेल से लोग जाते भी हैं घुमते ह पहाडों की शैर करते हैं, बादलों को छूते हैं, बादलों को देखते हैं, एक बार क्या हुआ था एक विसाल जंगी हाती, कहां आ गया था, ट्रेन के, शायद ट्रेन के सामने, वो क्या समझा था, और ट्रेन को एक दुत्रा जीव समझा था, और वहां होगा वो लड़ेगा नहीं लड़ेगा यही सोचा था कि ठीक उसी समय ट्रेन के ड्राइवर ने को पोकर जोर से ट्रेन की सीटी को बजाते हुए ट्रेन को तेजी से बढ़ाया और जिसे देखते ही वो हाथी माईरे माई कहता दुम दबाए अपनी जान लेकर भाग चला जब वो ट्रेन की सीटी ब हाट गया क्योंके जेन की सीटी तो खुब जोर थी और वो डर गया ठीक है अब हम लोग आगे सुनें हम इस तरह आप लोग उसे पूस्ते रहेंगे और आप लोग हमें उत्तर देते रहिएगा देते रहिएगा ना हम लोग देखेंगे के आगे और क्या होता है तेन उन जं हाप्ते हाप्ते ते कं खजूरेकी तरह 15 मेरं दि रही ऐंचरा के लिए थ्रफे टैकर्णे पर एक फूट उछती ते लिए अetime पहड पर जाता है तलों दिएसरफेंदने पर नहीं जीने, 30 संहबने बहस्ता, लेन चांदे कर दिनेकर लिए फोल बादलों के साथ मुलकात होती है घर में बैटकर आकास की ओर ताकने पर जिन बड़े-बड़े बादलों को देखते हैं वो लगभग इतनी ही उचाई पर रहते हैं हम लोग अपने घर से बादल देखते हैं ना लगता है ना बहुत दुर है वो है हमारे यहां से लगभग देर हजार पुटकों साई पे जब हम पहारी पे जाते हैं तो वहां बादल एकदम सामने होते हैं हमारे खिर्कियों से हमारे दर्वाजे पे बादल जमे रहते हैं और वहां ऐसा लगता है जैसे वो बादल नहीं कोहासा है वही दूर होने पे वो जम्य हुए बादल बहुत बड़े-बड़े दिखाई देते हैं जैसे ही टेन उन में धुकी वैसे ही ये समझ में देर नहीं लगी के उसे हम कुहासा कहते हैं ये भी ठीक वैसी ही है दूर से उन्हें देखने पर वे बादल और अनेक अंदर धुक कर देखने पर कोहासा दूर से देखने पर क्या है बादल है मगर उसे उसके अंदर जाने पर जैसे हम लोग समझ रहा है अगर हम लोग ट्रेन लेके जा रहा है तो लग रहा है वादल के अंदर टूप गया है तो वो क्या लग रहा है जैसे कोहासा है लगबख साड़े चार हजार फुट किंचाई तक तेन बड़े बड़े पहाडों को दखिनी भाग से सटकर चलती है उन पहाडों के उत्तरी भाग में क्या है उसे देखा नहीं जा सकता उसके बाद जैसे ही वह मुड़कर उन पहाडों को दखिन और छोड़ती हुई उत्तर की और बढ़ी वैसे ही दिखाई पड़ी धूप धूप से चमक रही सफेद बर्प से ढखी हमाले की चोटियां चोटियां दिखाई देती है उसके बाद थंड़क भी धीरे धीरे बढ़ने लगी है अब क्या हो रहा है आम लोग पहाड़ी पे जा रहे है दारजिलिंग जा रहे है तो वहां तो थंड तो है तो थंड आइस्ते इस्ते बढ़ रही है तब यह समझने में देर नहीं लगत नित नहीं नहीं खेल है दारजिलिंग जाने के रास्ते में सबसे उचाई पर इस्टेशन है धूम सबसे उचाई पर कौन सा इस्टेशन है धूम उसके एक इस्टेशन के बाद है दारजिलिंग उससे और थोड़ा नेचे धूम से दारजिलिंग की दूरी कुल 5 मिल है धू दूर तक तैय करने में अधिक समय नहीं लगता चलते चलते एक मोर घुमते ही अचानक दार्जिलिंग शहर दिखाई पड़ा हलवाई की दुकान में मिठाई की ठाली जैसे सजी रहती है लगवक उसी तरह पहाडी की गूद में जैसे घर भी सजाए गया है हम लोग हलवाई क की दिकान में देख्ते है ना मिठाई सजी रहती है एक पेक एक तिछंगर के वैसे ही पहाडी में घर भी रहते हैं लगता है जैसे घर को सजाए गया है देखने में बहुत सुंदर लगता है किन्तु दार्जिलिंग का असली सुंदर्ता तो उसके घर दौण में नहीं वह ह बादलों और हिमाले तथा उजाले और छाया की शोभा है। दाजलींग की असल सुन्दर्त क्या है। बादल है। और उजाले और छाया की सोभा है। कई दिनों सवेरे उठते ही देखा के पहाडों की पीठ पर बादलों के बच्चे जैसे सो रहे हैं। उनके माथे के उपर से हिमाले की धुंदली चोटिया दिखाई दे रही है। अभी सुर्य उदय नहीं हुआ। पूरब के आकास में सरमिली हसी की तरह हल्का सा उजाला दिखाई पड़ा। फिर धीरे धीरे हिमाले का चेरा रंगीन होने लगा। उठकर रंग को ढाला ऐ तूलियां लेकर बैठा। सोचा बहुत कुछ बनाओंगा। मैं जो दार्जलिंगे था तो मैं उस नजारे को अपने पन्निय पे उतारना चाहता था। इसलिए मैंने रंग और तुलीली और उसे चाहा कि मैं उससे बहुत कुछ बनाओं। पर सैतान बादलों के बच्चे, मगर वो जो बैठे हुए थे, पहाड़ों पे, धूप के हाट लगते ही वो बेचारे भी अपना विस्तर छोड़कर उट बैठे। जब धूप के हाट लगी तो पूर लोगों ने क्या किया? वो लोग वहाँ से विस्तर छोड़कर उट गये। उसके बाद एक कदम, दो कदम चलते हुए ना जाने किस देश की ओर ओर आवाना हो गये और हमाले को धग दिया। वो लोग वहाँ से चलते हुए हमाले को धग दिया। मेरी चित्रकारी के सारे कारिक्रम को मिट्टी में मिला दिया। देखते ही देखते वो पहाडों बनों भरों तथा सभी को जैसे निगल गये। उन्होंने क्या किया कि पहाडों को ढख लिया और देखते ही देखते वह पहाडों बनो घरों सभी को जय से निगल लिया सभी को उन लोगों ने ढख दिया अब आसपास के घर पेड़ पौदे कुछ भी दिखनी का उपाय नहीं है हमारा घर तिस मजबूत पहाड के उपर खड़ा है वह पुस्पक विमान की तरह सुनने में उड़ता परियों के देश की गोर तो नहीं जा रहा है इस बात की विश्वास करने मुश्किल हो गया दस मिनट बाद देखा के सारे बादल उरकर चले गए और चारो दूप झिलन मिलाने लगे सुभा से साम तक जब बार बार धूप अपना रंग बदलता है तब बार बार हमाले के चहरी का रंग दी बदल जाता है जब जब धूप बदलता है और हमाले पर पड़ता है तो वो भी अलग-अलग रंग का दिखाई देता है कभी मिस्री की डली, कभी आग, कभी सोने की तरह, कभी मोती की तरह वो अलग-अलग समय में अलग-अलग तरह का दिखाई देता है कभी सिल्क के उपर चांदी की जरी जैसी इस खढ़िया के तरह जैसे जादुगर की जादुगरी इसी तरह दिन बिताकर साम को फिर सोने की तरह आप की तरह मानिक की तरह बनकर अपने नाटक का अंद किया सुबह भी वही हुआ, कभी अलग-अलग रंग लिया और साम को भी अलग-अलग रंग लिया और इस तरह वो नानाटक बंद किया बैगनी रंग की पहाडों के साथ माते पर मानिक की तरह बर्फ सजी है इतना सुन्दर वा दृस जिसकी बराबरी हो नहीं सकत राज रानी की बहु मुल वस्त्र और मुकुड भी इसके सामने सर में सिर्व शुका लेती है यह इतनी सुन्दर लगती है कि इसके सामने राज रानी की बहु मुल वस्त्र मुकुड भी सर शुका लेती है यानि फिकी रहती है इसे तरह रात भी आई यदि आकास में उस समय जुवल चांद रहे तब तो उसकी सोभा और भी निराली हो जाती है हाँ इसमें ऐसी कोई घबराहत नहीं वास्तों में सभी को ऐसा ग्रिश के प्रती इसने नहीं हुपी हो सकती है लेकिन जो समस्ते हैं वह देखते हैं देखते ही बोल उड़ते हैं अहाँ यह हुई हमारी दार्जिलिंग की एक छोटी सी छलक जो हमने इस पुस्तक को पढ़ते हुए तुम्हाई ते तुम्हें दिखाया दार्जिलिंग में क्या है बोलो तो दार्जिलिंग में पहाड़ है और क्या है वहाँ बादल रहते हैं घर कैसे हैं घर जैसे दाई सजी होती है एक पेक ऐसे पहाड़ों पेख़र एक पहाड़ी दो पहाड़ी आशे आड़े तीछे सजय हुए रहते हैं अब हम लोग थोड़े सब्दार्थ पड़े अनुमार अनुमार यानी अन्दाज ड्राइवर चलक डार्जिलिंग पस्सिम बंगाल राजे का एक जिला अच्छे हिमाले भारत के उत्तर में इस्तित परमाला उसे ही हम लोग हिमाले कहते हैं मानिक, मानिक्य, चांदी, रजत, खड़िया, चौक ठीक है? ये सब्दार्थ पढ़ोगे, इसे याद करोगे और इसे सुनाओगे सब्दार्थ याद होना बहुत जरूरी है क्योंकि तुम लोग के परिक्सा में भी सब्दार्थ आते हैं अब हम लोग नीचे के परस्नों पूट कर लिखें लगे हाथों इसको भी कर दे हैं बादलो के देश कहकर लेखा किस जगे की बात कह रहे हैं? बादलो की देश कहका लेखाक दारजिलिंग की बात कह रहे है रहे है ना दारजिलिंग के रास्ते में ट्रेन कैसे चलता है टेड़े मेने चलता है क्योंकि वो पाहडी जगा है दारजिलिंग के रास्ते में सबसे उठी पर इस्टेशन का नाम क्या है इस्टेशन का नाम घू पहाडी के उपर घर किस तरह सजे दिखाई देते हैं, जैसे थाली में मिठाई सजे रहते हैं, जैसे ही घर सजे रहते हैं दर्जिलिंग में कौन सा पहाड दिखाई देता है, हमाले पहाड, दर्जिलिंग में सवेरे का आकास देखने में कैसा लगता है, कभी सुनारा लगता है, कभी चांदी जैसे लगता है, कभी आप जैसे लगता है, लगता है ना, अभी हम लोग पढ़े ना, उसे देखते ही कह कहते हैं कौन कहते हैं सुलगर्ता को समझते हैं वो कहते हैं क्या जगह है अब हम लोग आज यहीं तक पढ़ते हैं इसके दाद हम लोग आगे दूसरे दिन पढ़ेंगे अन्य बात बच्चों अपनारा सुन्चेन कम्यूनिटी रेडियो जे यू 90.8 मेगाहर्च जादुपूर विश्यपिद्दालायर एई बेतार सम्प्रचार विश्यपिद्दालायर टेक्निकल एडिकेशन क्वालिटी इंप्रूब्मेंट प्रोग्रामेर अंशुर्ण सब्रकम मनुषेट्व जने आमरा दायपत्थ्रो धिन्न धरनेर मनंशिल अनुष्ठान पचारे कम्यूनिटी रेडियो जे यू 90.8 मेगाहर्च जादूपूर विश्यपिद्दालायर निजश्यपिद्दालायर निजश्यपिद्दालायर एडियो स्टेशन 90.8 अनुष्ठान क्यामोन लागछे आमा दे जाना भेन आपनारा आमा दे जानाले आमरे खुशियावो 2414-6060-5566 2414-6060-5566 रेडियो जे यू ते शीशु दे जन्नो सहोज पाठ कमेनिटी रेडियोर माध्धमें शीशु देर पड़ाशनो उद्दोगे पोष्ची मङो स्थीकार सुरो खायों कोची काचा दल चल छे शहज पाठ रेडियो निमेदाने पोश्ची मंगो शीशु अथिका शुरो खायोक सहजो कि थाए जाद पूर विशोवे दालायर कम्यूनिटल रेडियो 90.8 मेगा हार्चा तुमादे संगे रोएछे आमी तुमादेर आतोरेर बंको बाबु आरी कि पूरी चोगे चबो आमरा दाएक बाद चिस्टा कुर्वो शुष्मीता आन्टी आमादेर की बले। चोट्टो बंधुरा क्यामो नाच्छो आमी थुश्मितायांती आमी तुस्थी मोंगो शीशियोदिकार शुरोख्खायागे काच कोडी तुमादर जुन्न काच कोडी आगेव आमादर कथा होय शे आमी किची-किची बीशायनी तुमादर काचे एश्छिलाम तारमद्द अन गुट्टा-च, ब्याद्टा-च वा, शेफ्टा-चु अनुस्य।फ्टा-च फिशेलीं धल bell simple जोदिकियोव आमादर के आधरं गडे भालो बहस औने कि आमादरं भाली आशे फो आगे अमरा कथा बोलेछी, जखन कोनो इधरने पुरिस्थिति आशे, आमरा किन्तु निजे देके बाचाबु, अमरा छोटो बोले चुपकोरे ठाक बोलना, इप तुम्रा जानो तुम्रा खुब शाहूशी, आमी जानी, किन्तु ताओ बोल्छी, तुम्रा किन्तु चुपक करीते हूँ, बाप बोण्जू बाबामा, जाके तुम्रा विश्षास करो, भर्स्षा करो, ताके किन्तु संगे-संगे जानावे, जे ओए अंतिटा, बाँ अउई आंकेल्टा, आमार स्थे किन्तु भालो ब्याबार कोर्छेना, आमार भालो लाग्छेना, ताहले किन्तु आगाम भीपत्थेके, आगे आमरा देचे जेते पारू, आर्चो दी, पुरो दी ने रहुम धर्ने घर्टना खटे, फ़रो गोर्ते ही पारे, सब समय तमरा सतरको ठाकी ना, बाँ सब समय आर्शे पाशे काउके पाई ना, कखन कखन तमरा एकलाओ ठाकी ना, आर विशेश आर्शे में तुमा अमरा बारी, मैंने बारी बाइरे बेरोλλάत है उम्हा सिके जानिन, जे उने काशे लोग जारा बारी बाइरे थेके बारी त आसचेना कं गुद्वर देखियां te pack तो इधरनने घटनना, जो दी खटे ताहले कई को, घोटे जाए, ताहले किछुपकुरे थाक्ता होवे, और किछुपकुरात chemotherapy ना मदेर पक्स बोले तुमा देजन आता आइन आछी जे आइन आता सुधु माच चोटु देजन । आछर वचर नीछे जे तुम्रा जारा छत्य चोड़ु छेले में तादेर जन तार पक्सोटा की जोदी कनोदी एई धाउनेर तुमादे निर्जातन होए जेटा के आमरा बोली जे जोनो निर्जातन ना सेक्शुआल एसर्ट जे घरतनेर निर्जातन जेटा मानोसी होते पारे शारिरी होते पारे डूतट थेकर नाच fixには होते पारे एंदोरानेर किन्टु नाच्ण घटी May यह अम्रा केण तो 2, बोल लाम अम्रा किंतु सुब्कुरे थागोना, भायपाबोना, लोज्जा पवना आन अपरात्त्रा आमी कोरेहिं, अनना ऐटा आमी कोरेहिं आमाँ शातेकिंतु अन्नार जन्कोरे चे जा पार्पावा दोर। अम्रा कीनतोर्प शानाय जोगाजोग बेलिकु। आपने भाते नियुदु एकटी में मोध्य योगुर। प्वाले मोड़ना किया पूटी में पूलीष जे अंकेली आंठी ता ये किरने मोड़। आफ टोमाादेर कास्तेके जानन दे की होई चिल्हाट घटेनτα, नाहो लिए जो जुष्ट्यु चे आंक्ेल emba या जो बाजाि प्रेकिटा पाज़ए। तक säga क्काके कोड़ थी कोड़े। तुमाादेरके जानने वाभे। अगे बोलते हवब, की भाभे बोल भे ? उमार के खोट ठाएक्ट, मानुस ऊमार के खोट थानाई जेत्व हवब मेंजेते होब आहस के खोजस्च्रा कि अजिछे मिए मिखें चाहिखेday गोलुःत उने कुली आंक्राणति ó रोहेछे दिम ने, आमाके बोलते होलो जढ आमा शाते की होएछे, मुन दिम भहभय पे आची, आप जिजे बोल बोहना, तार करे चर्डेए रहोम भर्तम खरटना घटे. आमी टो बोलते बार्ताम, मुन अमेखिट भहभय पेखिएटा, अमांके वेखें भॉलदे दिते शुजख कर लेज ते ताँ जोन नो आमांके कीचुल कीच़ी शुभि दा ईपकस भॉला सहा हिए ज टरख चाहिल फिंपल्डी कोड्न भी चाहिल फिमिष्जाण ज्अधिंट आरो श्या इक न फिट टैंतलश आमादे महाँ थ Handy a take on a आप गोरी होरा थाकि लिएक। जो दोख जोगन निए, थानार मोद्ध दोशनं धोला यो आधे जो जी किन दिल जाते लें खरतीन ना होए उटा तादे जोने निद्धिश्ट्य करा खॉर। शेखाने आमी बोलते बाडी, आमार कथा, बा, आमी आमार बाडीते हो बोलते बाडी इच्छा कोले, शेटे आमाके बोलते होबे, जया, आमी थानाय जेते चाहिछी ना, आमाके आमी बाडीते ही बोलबे, आमाके आमी पासरी बागी कोनो आंकी श्वाम के बोलबे, तुमी ज आँकेल आंकेलां तीज आमस्पूले ठीचारणा थाकेन बाली देखी आमादे बरोदेर शे राखम फ्राधारन प्रोशाके थाकबेन देखे भूजदेही पाड़बेन ना जे तारा पुलिस तारा अरखम भावे बंधी बावे मोटे तुमा शाते काथा बोलबेन ना आमादे बाली दोके बरोर आमादे शमुष्चा सोनें शेवर होए किन्तु एई बरोरा शे शमुष्चा सुन्दे वेवा, छेटा थानारोई चाहल फेले लिए करनार हो, तोमार पछोन्दमोत जाए गये हो, तारां साधरण पशक्या के आश्बेन, तोमार बक्तबो तुमी बोलबे तोमार मतन कोड़े। तुमाँ जो जी भासा समोचो थार के, जे भासा टा पुलीज啊 uncle anti busz शते पार— शेह भासा टा, तादरर्क किंतु शेह भासा अनु बादोक । जाकर इन्टरप्रेटर बोली, सेह अनु बादोक नियाश्पे दारा किन्त हो औही भाशे टा ट्रांसलेगबा उनुबात कोरे देद तुमी की बोल से घुटे चों, तोमार वग्ताप मोटो तोमार में कोरे तका घुटे, घुटे, भावे कोरे ईबोलु कोरे के उतार मोंदे कीच्छी जुप्त करवें एटा होई चिलो अटा होई चिलो बले जिगेश करवें ना सम्फुर्ण दाइट चे तोमार तुमी की भावे बोल छो बा तुम्रा की भावे बोल छो एटा कीन्तु पुडोर्टा रेकरडिंग होगे यह रहा मथे आखान अन्लाइन क्लास कोड़ तुम्रा तुम्रा कमा तुमादे पुरो बिशivity कीन्तु रेकरडिंग होगे जाते तुमाके बार-बार एकी कथा बोलते नहें बार-बार तुमाके पूलिस का खुदे संगे जवा हिएक कडे एका हो चीलो उतिको वा कैसे का नहें बोली तर मं भशले रेकरडिंग प्रोल्सकलन पोलली पूलिस गराकडा झास बोल्伊 Ether थानाये तीनेर वेला कथा बोलबेन तो मासा युदी तो तो मार एजे दूश्टो आंकेल आंटी एजे तो मा सदे खाड़ाप्त करें शाथ पयार्श नाय गोड़ेची त्वाश्टी हिता शाज्टि आपने से शाहज्जो करें परें क्रें, था खांव को नियुदा. तुम्ही किन्त, एका कैंऊ पुलीस आंकेल-अंटि सते कफा ब Guid 옆ले दी पारें आरॉन किन्तु बोल्ता हाबे टात क्ये तुमा संगे थागबे जादे टुमी एक तुम्हां भाब्डे ना जा भॉय ना पाओ इभान तुमी खुब कॉम्फोर्ट तुमी कॉर्ण रहाय कोनो ड़रों कि आश्रश्ती ना होई तुमार मोप्त्टे आर जाहन जुदिकों तुमारे चो आउंतिटा हें तमाशात्या कींटो कि थेदम हम है पूंप दिता भीब लगत्जल्या पूंप तपत पनिंदल सेफ्रून हमें का तब तुन में अजय बयाव करतन से समेशत्याअ कैArtनी आवाऍतिफेसं आधा लते डिये जिये गयें जियें। आक बार बहकर पमार अधालाते कि गियें। आधालाते कि गियें आधालाते कि सीच कोटे कि शक्या चिक हैं। जो दूस्तों आंकेल आंकी जात जात आधी ज़िवा गड़ेशो ता रूखील रग़ेशो तुमार रूखील आसे शेशो चाचा मेशो अननो लोखेर आसे शेरा खुम मोटे इना है तोम्रा बयान दाओ दिएले आक्टार तोमार पचुन नमोतो जाएगा शेदाफों शुचु मात्रो जोच्छा है वे मैजिस्ट्रे चेश्वामने तोमाके बयान दीता वे शेखाने अन्नो कोन उकील तोमार उकीलो थागबे ना अन्नो पोखिर उकीलो थागबे इना क्यों भरेन मोद्या अटा बध्धो खड़े तोमाल 12 शुन्यन जाच्छा है वे शेखाने शेखाने वेकिन तोमाल बारीर के वएजर उपोस्तित थागबे वां पूलीस थागबे तोमाके शाहज्य करा जोन्नो शेखाने किन्टु तोमाके आबार बोलते हवे तोमाके टुमाके उत्तो दिते पालों बात तोमाके शाहज्य करा जोन्नो जश्ष भ खड़े यह थागरी फिरेखाने वे ने किन्टु पूरो बिशय ताई किन्टु हबे रेकरव्डे पूरो टाई ओडेय विडेयो रेकरडएर हबे तोमी खिकी बोलचु जाते बार बार तोमाके ब्याबार आदालाते आस्ते ना होएं। इबां एई रेकर्डेट भार्षन टाइ किन्तु एई रेकर्डिंटाइ किन्ते जी दुटो रेकर्डिंग तुमि दिले, छाज्य कोड़े, आक्तम भायना पे बोले, सब कीछु बोरुषिकार भावे, एई रेकर्डिंग किन्तु एउल्वार नाम कथा बोलत भाएं। आइक दों चुपकरे था क्बना... आमी एक्व् 높 चैचिये पार norma बॱुकु अने, धन्य भावे तेके, 고वं सुमि लावे, कि आयरं Forma Frick शुषमित आदी एक लोखिन तुब मोने रागवे तुम्रा हाँ आद दर्कार होले जाना आवे बामा के जाना आवे एचे एए एए होच्छे एटा खुब जोरोरी क्या मोन आरे शंगे-शंगे श्रेशकोची आमादेर आजकेर सहज पार्ट रेडियो निवेदार में पुष्ची मंगो शिशु अधिकार शुरोक खायोग सहज गीताए जादो पूर्भी सविद्धालायर कम्यूनिटी रेडियो 90.8 मेगा हाट्च विदाईनिच्ची आमी मंकु पुष्ची मंगो शिशु अधिकार शुरोक खायोग